रोज ही दो चाय और
हेलो दोस्तों, आज हम एक कविता सुनने और गाने वाले हैं जिसका नाम है जानवरों का मेला और जो लिखी है रविंद्रनाथ त्यागी जी ने। तो जैसा मैं बोलूँ वैसा आप बोलिएगा और जैसा मैं करूँ वैसा आप करिएगा। तो आइए मिलकर शुरू करते हैं। जंगल के सभी जानवरों ने एक लगाया मेला। हाँ, जंगल के सभी जानवरों ने एक लगाया मेला। एक बड़ा सा तंबू बड़ी दूर तक फैला। एक बड़ा सा तंबू बड़ी दूर तक फैला। हाथी लगा समोसे तलने, भालू नर्म कचौड़ी। हाथी लगा समोसे तलने, भालू नर्म कचौड़ी। बकरी ने दुकान लगाई, बकरी ने दुकान लगाई, खाई पान गिलौरी। हाँ जी, खाई पान गिलौरी। बंदर लगा तमाशा करने संग बंदरी को लेकर। बंदर लगा तमाशा करने संग बंदरी को लेकर। घोड़ा पैसा कमा रहा है सर पर दौड़ दौड़ कर। घोड़ा पैसा कमा रहा है सर पर दौड़ दौड़ कर। तोते ने अपने डेरे में एक होटल सा खोला। डोसा सांबर वड़ा बेच कर खुश है मिट्ठू भोला। हाँ, डोसा सांबर वड़ा बेच कर खुश है मिट्ठू भोला। गधा पापड़ लगा बेलने, चूहा नाच दिखाता। गधा पापड़ लगा बेलने, चूहा नाच दिखाता। बिल्ली रानी घूम रही है लिए हाथ में छाता। हाँ, बिल्ली रानी घूम रही है लिए हाथ में छाता। चीते ने एक सर्कस खोला बीवी बच्चे लेकर। चीते ने एक सर्कस खोला बीवी बच्चे लेकर। गीदड़ देख रहा है सर्कस गेंडे ऊपर चढ़कर। गीदड़ देख रहा है सर्कस गेंडे ऊपर चढ़कर। डुग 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 बजी डुग डुगी होती रेलम रेला। डुग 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 बजी डुग डुगी होती रेलम रेला। जंगल के सब जानवरों ने एक लगाया मेला। हाँ जी, जंगल के सभी जानवरों ने एक लगाया मेला। तो हम कविता में यानी जानवरों के मेले में मिले बहुत सारे जानवरों से, जैसे कि भालू, शेर, नहीं शेर से तो नहीं, चीते से मिले थे। भालू, चीता, बंदर, हाथी जो समोसे तल रहा था, तोता जो सांबर वड़ा बेच रहा था, और जाने किन किन जानवरों से हम मिले। तो क्या आप मेरे दो जानवरों से मिलेंगे जो मेरे घर के अंदर रहते हैं? आइए मैं मिलवाती हूँ आपको उनसे।
और यह है मछली रानी, जिनका ख्याल रखना पड़ता है, जिनके पानी को हमें रोज़ बदलना होता है ताकि पानी गंदा ना हो और वो आराम से इसमें तैर पाए। तो यह थी मछली रानी, जिनका हमें बहुत ख्याल रखना होता है, रोज़ पानी बदलना होता है ताकि पानी साफ़ रहे और वक्त पे इन्हें खाना देना होता है। आइए आपको एक और जानवर दोस्त से मिलाती हूँ जो कि मेरे घर के अंदर तो नहीं पर आंगन के अंदर ज़रूर रहती हैं, थोड़ा सा बाहर। आइए मिलते हैं उनसे। अब पियो। और ये है तो आप मिले मेरे दो जानवर दोस्तों से, यानी मछली रानी और बिल्ली रानी से। आइए अब मैं आपको दो और जानवर दोस्तों से मिलवाती हूँ। देखते हैं आप उनको पहचान पाते हैं या नहीं। वो यही है मेरे साथ, बिल्कुल साथ। ज़रा बुलाती हूँ, आना ज़रा। आ रहे हैं धीरे धीरे धीरे, धीमे धीमे आ रहे हैं वो। क्या आप उनको उनकी इन धारियों से पहचान पा रहे हैं? क्या आप जानते हैं ऐसी धारियाँ किसकी होती हैं? नहीं? मुझे तो लगता है आप जानते हैं, पर आप सोच रहे हैं मेरी इतने पास मेरे क्या कर रहे हैं। और पास बुलाते हैं ज़रा। अब तो आप इन्हें पहचानते होंगे ना। तो यह है मेरे जानवर दोस्त। बिल्कुल सही पहचाना, बाघ, जिनकी धारियां ऐसी होती हैं। हाँ, वो अलग बात है कि ये अभी इतनी आराम से मेरे पास इसलिए बैठे हैं क्योंकि ये नकली हैं। अगर असली बाघ मेरे सामने आ जाता तो जाने मैं क्या करती। तो क्या मैं ऐसे बैठ पाती? तब तो मैं डर के मारे बेहोश हो जाती। लेकिन ये तो है नकली, तो इसलिए मुझे इनसे डर नहीं लग रहा है। ऐसे ही एक और जानवर दोस्त है मेरे घर, आइए आपको उनसे भी मिलवाती हूँ। नहीं नहीं, मैं उन्हें ही बुलाती हूँ। यही है वो भी, आ रहे हैं अभी। आप सोच रहे होंगे कि मैं सांप को हाथ में लिए क्यों बैठी हूँ। ठीक जैसे मेरे बाघ जी बिल्कुल नकली है, वैसे ही ये सांप भी बिल्कुल नकली है। अगर असली होते तो क्या मैं इनको ऐसे इतने आराम से छू पाती? बिल्कुल नहीं। जितनी आसानी से हम बिल्ली को या मछली को फिर भी छू सकते हैं, हम बाघ और सांप को तो नहीं छू सकते।
तो ऐसे बहुत से जानवर होते हैं जिनको हम आसानी से छू सकते हैं, जो कम खतरनाक होते हैं, जो जंगलों में नहीं रहते, जो हमारे आसपास रहते हैं। और कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो काफ़ी खतरनाक होते हैं, जिनको बिल्कुल हम ऐसे अपनी गोद में नहीं बिठा सकते और उनको ऐसे हाथ में नहीं पकड़ सकते, जैसे कि बाघ, शेर और ये सांप। तो जो हमने वो कविता पढ़ी थी, आइए अब फिर से उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करते हैं। तो हमने कविता में ऐसे बहुत से जानवर देखे जिनको हम छू सकते हैं और जिनको हम बिल्कुल नहीं छू सकते। जैसे कि सबसे पहले आ, आए थे हाथी राजा दुम हिलाते और उन्होंने तले थे समोसे। तो हाथी को तो हम बिल्कुल छू भी सकते हैं, उनकी सवारी भी कर सकते हैं अगर हम उनको तंग ना करें तो। अगर हम तंग करेंगे तो फिर वो भी तंग कर सकते हैं। तो हाथी को हम छू सकते हैं, उनकी सवारी कर सकते हैं। इसी तरीके से घोड़े की जो दौड़ लगा रहे थे उनकी भी सवारी की जाती है। बकरी को, गधे को पाला जाता है। बंदर, उसको हम छू सकते हैं, वो हमारे आसपास भी हो सकते हैं, लेकिन बंदर को हम छुएं तो ही काफ़ी है। अगर हम उनको तंग करने पे आए तो बंदर तो भाई वो तो बहुत और तंग कर सकते हैं हमें, तो हाँ उनको पर हम छू सकते हैं। इसके अलावा और कौन से जानवर थे? बिल्ली रानी, चूहा, इनको भी हम छू सकते हैं और ये तो हमारे घरों में भी मिल जाते हैं अक्सर। उसके अलावा दो जानवर ऐसे थे जिनको हम बिल्कुल नहीं छू सकते और वे थे भालू और चीता। इनको हम नहीं छू सकते। तो अगर हम अपनी नज़रें दौड़ाएं ना तो हमारे आसपास भी जानवरों का मेला है, जंगल में ही नहीं हमारे आसपास भी। तो आप ज़रूर अपनी नज़रें दौड़ाइएगा और देखिएगा आसपास कि कौन-कौन से जानवर हैं और उनमें से किन-किन को आप आराम से छू सकते हैं और किन-किन को आप नहीं छू सकते। और ज़रूर सोचिएगा ऐसे कौन से जानवर हैं।